वो कौन सी खबरें रही जिन्होंने बनाई बिजनेस हेडलाइंस इन 2023, आज जानेंगे ऑन ABP Live Podcast। हेलो, मैं मानसी हूं आपके साथ with 2023 business yearly news wrap. सबसे पहले in January, New York based Hindenburg Research published its report on the Adani Group on January 24। Stock manipulation और फ्रॉड के इल्जाम लगाए। इस रिपोर्ट के चलते दुनिया के सबसे बड़े रईसों में शुमार गौतम अडानी को पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का झटका लगा। 22 फरवरी को उनकी कुल संपत्ति 43.4 बिलियन डॉलर से कम हो जाने के बाद अडानी समूह के अध्यक्ष गौतम अडानी अब दुनिया के 25 सबसे अमीर अरबपतियों में से नहीं हैं। फिलहाल अडानी ग्रुप पर लगने वाले आरोपों को लेकर जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और कंपनी पर लगाए गए सभी आरोपों को खारिज कर दिया गया, इस फैसले के बाद कंपनी के शेयर में जबरदस्त तेजी देखने को मिली। बढ़ते हैं अगले business news की ओर। 2023 turned out to be good for stock market investors. In December, Sensex jumped 476 points to hit an all-time high of 71,913 and Nifty touched its fresh record peak of 21,593. बहुत कम ऐसे शेयर्स थे जिसमें इन्वेस्टर्स को लॉस हुआ। Investors made a lot of money in most of the shares. Shares of Jai Balaji Industries saw the highest rise of 1291% last year on December 30. ये शेयर चौवन रुपए का था। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। जीडीपी पर रेटिंग एजेंसी एसएनपी के डेटा से पॉजिटिव मैसेज मिला। एसएनपी ने फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में इंडिया की वृद्धि दर का अनुमान बढ़ाकर 6.4% कर दिया है। एजेंसी का मानना है कि अर्थव्यवस्था के सामने पैदा होने वाले चैलेंजेस की भरपाई मजबूत वृद्धि दर से होगी। ऐसे में जीडीपी के मोर्चे पर साल 2023 में भारत का प्रदर्शन प्रेजवर्दी रहा। आने वाले समय में देश की जीडीपी 6% से 7.5% के बीच बनी रह सकती है। भारत के केंद्रीय bank Reserve Bank of India में मौजूदा और अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए जीडीपी वृद्धि दर 6.5% रहने की पॉसिबिलिटी है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बढ़ती महंगाई को देखते हुए आरबीआई ने रेपो रेट को शुरुआत में ही साल के बढ़ाकर 6.5% कर दिया। उनका ये कदम सही साबित हुआ। इससे महंगाई पर काबू पाने में मदद मिली। महंगाई के मोर्चे पर स्थिरता यानी कि स्टेबिलिटी आने के बाद फरवरी 2023 के बाद से रेपो रेट को स्टेबल रखा गया। अगली business news की ओर नजर डालते हैं। साल 2023 में देश में बेरोजगारी दर कम करने में भी बड़ी सफलता मिली है। एनएसएसओ की periodic labour force survey report के मुताबिक देश में 15 साल से अधिक उम्र के नागरिकों में बेरोजगारी दर अनएम्प्लॉयमेंट रेट 3.2% दर्ज की गई। ये 6 साल में सबसे कम है। पिछले साल अनएम्प्लॉयमेंट रेट 4.1% थी। वहीं 2020-21 में ये दर 4.2%, 2019 टू 20 में 4.8%, 2018 टू 2019 में 5.8 और 2017-18 की बात करें तो 6% थी। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। इस साल एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी का मर्जर हो गया था। इस मर्जर के बाद एचडीएफसी भारत का सबसे बड़ा बैंक बन गया। वहीं 3 जुलाई को nifty 50 पर एनएसई और आईएफएससी एक्सचेंज की लिस्टिंग हुई। 12 जुलाई को एचडीएफसी लिमिटेड के स्टॉक शेयर मार्केट के दोनों इंडेक्स से डीलिस्ट हो गए थे। एक और मर्जर भी हुआ जो जानते हैं अगली अपडेट में। चलिए जानते हैं अगली business news. भारतीय आईटी दिग्गज कंपनी इन्फोसिस के को फाउंडर एन आर नारायण मूर्ति ने इस साल एक ऐसी बात कही जो किसी को हजम ही नहीं हुई। इंडिया की कार्य उत्पादकता यानी कि वर्क प्रोडक्टिविटी दुनिया में सबसे कम है, उन्होंने ऐसा कहा। उन्होंने इसे बढ़ाने के लिए ये सलाह दी कि देश का जो युवा है वो हर वीक सत्तर घंटे काम करे। नारायण मूर्ति के इस बयान से देश भर में भूचाल आ गया और ये बयान चर्चा का विषय बन गया। क्या हफ्ते में सत्तर घंटे काम कर पाना पॉसिबल है या नहीं, इस पर डिबेट छिड़ गई। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अक्टूबर महीने में शेयर मार्केट के साथ वैश्विक बाजार में भी उतार चढ़ाव देखने को मिला और इसका रीजन था हमास इजराइल पर आक्रमण। इस आक्रमण के बाद जहां एक तरफ क्रूड ऑयल की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिली, तो वहीं इसने शेयर मार्केट पर भी असर डाला। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। आरबीआई की ओर से लॉन्च की गई डिजिटल करेंसी यानी सीबीडीसी के लिहाज से भी साल 2023 अहम साबित हुआ। देश के चुनिंदा शहरों की सीबीडीसी की लॉन्चिंग के बाद इसके प्रति लोगों में काफी एक्साइटमेंट दिखा। Central bank digital currency CBDC या ई रुपये के सीमा पार लेन देन के उपयोग से लागत में दो से तीन परसेंट की बचत होती है। वित्त मंत्रालय में आर्थिक मामलों के सचिव अजय सेठ ने कहा, सीबीडीसी का यूज कारोबार, पैसा भेजने या किसी और इस्तेमाल में भी सीमा पार के लिए किया जा सकता है। चलिए अब जानते हैं जी ट्वेंटी के बारे में। साल 2023 भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी के सफल आयोजन के लिए भी जाना जाएगा। जी ट्वेंटी समिट के दौरान 115 से अधिक देशों से आए 25,000 से ज्यादा डेलीगेट्स ने देश भर के 60 शहरों में 220 से ज्यादा मीटिंग्स की। भारत की अध्यक्षता में हुई जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वसुधैव कुटुंबकम का अपना संदेश पूरी दुनिया को दिया। ब्रिटेन, यूरोपीय यूनियन और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौते या एफटीए की दिशा में भी साल 2023 में अहम बातचीत हुई। जल्द ही इसके पॉजिटिव परिणाम आने की उम्मीदें हैं। भारत की अध्यक्षता में हुई जी ट्वेंटी समिट की एक अहम उपलब्धि आर्थिक कनेक्टिविटी कॉरिडोर का अनाउंसमेंट रहा। ये कॉरिडोर जल्द ही भारत, पश्चिम एशिया और यूरोप के बीच बनेगा। ये कनेक्टिविटी और बुनियादी ढांचे पर सहयोग के लिए एक ऐतिहासिक और अपनी तरह की पहली पहल है, जिसमें इंडिया, यूएई, सऊदी अरब, यूरोपीय संघ, फ्रांस, इटली, जर्मनी और अमेरिका शामिल हो रहे हैं। इस कॉरिडोर के साथ अपना कमिटमेंट दिखाते हुए इटली ने हाल ही में चीन के बीआरआई प्रोजेक्ट से अलग होने का अनाउंसमेंट किया और ये भारत के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। फिलहाल ये थी कुछ खास खबरें बिजनेस से जुड़ी जो छाई रही साल 2023 में। आज ABP Live Podcast पर इतना ही। मैं मानसी हूं आपके साथ।